यस, जय हिंद एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I welcome you all first time on this channel SSB guide defence academy का ये चैनल आप सभी के लिए। मेरा इंग्लिश का रहने वाला है क्रैश कोर्स, जिसके बारे में मैंने आपको कल भी बताया था। तो जल्दी से एक बार सारे बच्चे लाइव आ जाओ, शेयर कर दीजिए क्लास को, जो भी आपके व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम चैनल्स जहां भी आप एक दूसरे से कनेक्टेड है। क्लास आपकी स्टार्ट हो चुकी है। अभी लास्ट सेशन में ही सारे बच्चे पूछ रहे थे कि सर कब लगेगी आपकी क्लास, तो इंतज़ार आपका ख़त्म हुआ और क्लास हमारी स्टार्ट। वोकेबलरी से स्टार्ट करेंगे हम लोग, उससे पहले थोड़ा सा हम लोग टॉपिक डिस्कशन अपनी करेंगे। एक बार फटाफट से लाइव आ जाओ सारे बच्चे। अभी सारे बच्चे लाइव नहीं आए, मैं देख रहा हूँ आपने शेयर किया नहीं है अभी तक, ठीक है। यस, जय हिंद एवरीवन, जल्दी से लाइव एक बार सारे बच्चे प्लीज, ठीक है, फटाफट से लाइव, मैं वेट कर रहा हूँ। यस, कम फास्ट। जिस बच्चे ने क्लास को लाइक नहीं किया जल्दी से लाइक बटन हिट, ताकि हम अपनी क्लास जो है स्टार्ट कर सकें। आगे सारे बच्चे, अभी नहीं आए सारे बच्चे, बहुत बढ़िया। चलिए ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप क्लास को लाइक कर दो सारे बच्चे, ठीक है, शेयर कर दीजिए, और नए बच्चे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और क्या मैं आप सभी से उम्मीद कर सकता हूं कि जितना प्यार आप सारे लोगों ने अर्पित चौधरी के नाम से जो हमारा यूट्यूब चैनल है उसको दिया, उससे चार गुना ज़्यादा प्यार हमें SSB GUIDE DEFENCE ACADEMY के इस चैनल पर आप लोगों से मिलेगा, ठीक है। चलिए गुड, नहीं मैंने उम्मीद कर ली है, अब मर्जी बाकी आपकी है। तो नए बच्चे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब करो, अपनी पावर दिखाओ सारे बच्चे। मैं डायरेक्ट अपना टॉपिक स्टार्ट करूंगा, उससे पहले छोटा सा जरा ओवरव्यू ले लेते हैं टॉपिक्स का। आप जानते हैं कि वोकैबुलरी जो है वो इंग्लिश पार्ट की जान है, ठीक है। वोकैब के क्वेश्चंस हमारे पास आते हैं ट्वेंटी, कवर करते हैं हमारे एटी मार्क्स। और जिस बच्चे ने वोकैबुलरी और स्पोर्टिंग एरर कर लिया बढ़िया तरीके से, तो काफी हम मान सकते हैं कि ट्वेंटी फाइव प्लस क्वेश्चन की टेंशन जो है वो छोड़ सकता है। तो आप सारे बच्चों के लिए जरूरी, जितने मेरे ओल्ड स्टूडेंट हैं वो यहां से अपनी नॉलेज चेक करेंगे कि हमने अभी तक क्या सीखा, कितना हमने पढ़ा। और जो न्यू स्टूडेंट है वो साथ-साथ इस इंपोर्टेड जो हमारा कंटेंट जो मैं आपको आज स्टार्ट कराने वाला हूं इसको नोट करेंगे, साथ-साथ अपने नोट्स तैयार करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन आप सारे बच्चों के सामने ये रहा, ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चे, आप सारे यहां पर देख सकते हो, ठीक है। यहां पर गिवन वर्ड है एडवाइस। क्या आप एडवाइस का सिनोनिम मुझे बता सकते हैं जल्दी से? मैं देख रहा हूं आप सभी के कमेंट्स।
क्वेश्चन नंबर टाइप करो, सिनोनिम आपने इसका ऑप्ट करना है। फर्स्ट वर्ड है मेरे पास एडवाइस। एडवाइस किसको कहते हैं हम लोग? फोर ऑप्शंस आपके पास, काउंसिल, काउंसिल, प्रैक्टिस और प्रपोजल, ये फोर ऑप्शंस है। जल्दी से क्या आंसर होगा इसका करेक्ट? बहुत बढ़िया, मैं देख रहा हूं यहां से मैक्सिमम बच्चों ने ऑप्ट किया यहां पर भी। अब इतने सारे बच्चों की बात हम कैसे टाल सकते हैं, तो ये लो फाइनली आपका आंसर भी हुआ काउंसिल। एक्चुअली एडवाइस हमारे पास होती है सलाह, ठीक है, दो एडवाइस होती है ना हमारे पास, एक तो एडवाइस होता है, एक एडवाइस होता है। इस पर हम बाद में डिस्कस करेंगे कि एडवाइस किसको बोलते हैं और एडवाइस किसको। फिलहाल आप ये जान लो कि इसका करेक्ट आंसर है हमारे पास काउंसिल। जो ये ऊपर काउंसिल है बच्चे, ये कमेटी होती है, ठीक है, ये कमेटी होती है, ये एक समिति होती है। और काउंसिल सलाह जो हमारा यहां पर करेक्ट आंसर है। प्रैक्टिस और प्रपोजल, प्रपोजल एक तरह का ऑफर होता है, ठीक है। तो अगर आप सारे बच्चे रेडी हो, इस स्लाइड के ऊपर जो भी लिखा है उसको लेकर अब आपके मन में कोई डाउट नहीं बचा, तो आप जल्दी से यहां पर नेक्स्ट टाइप कर सकते हो कि हम नेक्स्ट क्वेश्चन यहां से स्टार्ट करें। यस फास्ट, नेक्स्ट, चलिए गुड। वन आउट ऑफ वन किस किस का हो गया? वन आउट ऑफ वन किस किस का हो गया, जल्दी से बताओ सारे, क्योंकि देखो ओल्ड बच्चों ने तो प्रैक्टिस करनी है, कोई पिक्चर प्रेजेंटेशन नहीं है, डायरेक्ट अगला क्वेश्चन है हमारे पास, ये रहा। क्रैश कोर्स में क्रैश कोर्स की तरह चलेंगे हम लोग, ठीक है, गुड, चलिए बहुत बढ़िया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए सारे बच्चे रेडी। ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। माइजरेबल क्या होता है? Miserable, and four options here are object, obstruct, abject and abstract. ये फोर ऑप्शंस है, मुझे आपके आंसर का इंतजार है, जल्दी से सारे बच्चे आंसर दीजिए, क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। बहुत बढ़िया, एक बार लाइक बटन हिट करो जरा, जिन बच्चों ने लाइक बटन हिट नहीं किया। देखो एक बात कहूंगा सारे बच्चों से, मानेगा कोई नहीं। क्या कहा मैंने? एक बात कहूंगा सारे बच्चों से, मानेगा कोई नहीं। क्या कहना है बच्चे? डेली लाइव आना है, ठीक है, डेली लाइव आना है। एक ही कमी है यूट्यूब स्टूडेंट में, कंटिन्यूटी नहीं बनाता। आज आ जाएंगे 500 बच्चे, कल 250 रह जाएंगे, लेकिन एग्जाम वही 250 क्रैक करते हैं, बात आप याद रखना। तो मैं नोट करूंगा कि क्या आप कल की क्लास में आएंगे या नहीं। माइजरेबल क्या होता है हमारे पास? माइजरेबल एक दुखी होता है, दुखी, डिप्रेस्ड बोल सकता हूं, सैड, ग्लूमी, यही होते हैं इसके सिनोनिम्स। जल्दी बताओ, यही सिनोनिम होते हैं, लेकिन यहां पर इसका कोई भी ऐसा रिलेटिव सिनोनिम तो हमें नजर नहीं आ रहा। तो करेक्ट आंसर इसका क्या है हमारे पास? एब्जेक्ट। एब्जेक्ट होता है बच्चे दुखी। एब्स्ट्रैक्ट क्या होता है? एब्स्ट्रैक्ट होता है समरी, एब्स्ट्रैक्ट होता है हमारे पास ब्रीफ, एब्स्ट्रैक्ट होता है हमारे पास किसी चीज का सार, ठीक है। ऑब्स्ट्रक्ट होता है हमारे पास ब्लॉक, ठीक है। ऑब्स्ट्रक्ट होता है हमारे पास बैन, ऑब्स्ट्रक्ट होता है हमारे पास प्रोहिबिशन, ठीक है, बैरियर जिसको हम बार भी बोल देते हैं। ऑब्स्ट्रक्ट होते हैं हमारे पास बाधा, ऑब्स्ट्रक्ट होता है हमारे पास इंपीड। बोलो कितने लिखवाऊं, बताओ, जितने कहोगे उतने लिखवा दूंगा, जितने कहोगे उतने लिखवा दूंगा। नोट कर रहे हो तभी फायदा है इसका, ठीक है। और ऑब्जेक्ट होता है हमारा उद्देश्य, ऑब्जेक्टिव से बना है ऑब्जेक्ट। गुड, करें नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव। जल्दी से बताओ सारे बच्चे, अभी तक किसी ने, ये देखो कितने सारे बच्चे हैं इन्होंने लाइक बटन भी हिट नहीं किया। जल्दी से लाइक बटन हिट। पहला सेशन है यार, ओपी जाना चाहिए नहीं। बहुत बढ़िया, नेक्स्ट पर आ जाओ। नेक्स्ट हमारे पास एक वर्ड है क्योट। क्योट क्या होता है? फोर ऑप्शन है आपके पास, साइट, साई, स्यू और साइट। क्योट किसको बोलते हैं? फोर ऑप्शंस आपके पास है और मैं देख रहा हूं कितने बच्चे यहां पर करेक्ट आंसर दे रहे हैं उसका, ठीक है। स्क्रीन मुझसे थोड़ी दूर है लेकिन चश्मा मैंने इसीलिए लगाया हुआ है ताकि कोई बच्चा मेरी नजरों से बच ना सके। गुड, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर ये देखो, मैं देख रहा हूं यहां पर मैक्सिमम बच्चे डी ऑप्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो बच्चे क्योट क्या होता है हमारे पास? क्योट होता है हमारे पास उदाहरण, क्योट होता है हमारा एग्जाम्पल, ठीक है, याद रहेगा सारे बच्चों को। तो यहां पर करेक्ट आंसर इसका साइट। साइट होता है हमारे पास उदाहरण। एक वर्ड है मेरे पास ये स्यू। स्यू होता है टू एक्यूज, एक्यूज होता है आरोप लगाना, देखते रहो सारे बच्चे। साई होता है हमारे पास आह या आहें भरना, और साइट होता है हमारे पास दृश्य। साइट एक प्लेस भी होता है जहां पर कोई काम करता है। बताओ, डन हो गया, थ्री क्वेश्चंस डन। जल्दी से बताओ, नेक्स्ट पर मूव कर सकते हैं, नेक्स्ट पर मूव कर सकते हैं, आप बताओगे मुझे। कल से हम लोग पोल से चलेंगे क्योंकि ऐसे आपने पढ़ना नहीं है, मुझे पता है। गुड, बस आज लाइक नहीं रुकने चाहिए ना शेयर रुकेगा आज, फर्स्ट क्लास है देखो, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि टीम अर्पित के ये एजुकेटर्स अब SSB GUIDE DEFENCE ACADEMY के एजुकेटर्स बन चुके हैं हम लोग, और उस चैनल पर भी आपकी क्लासेस जो है ऐसे रेगुलरली ही चलेंगी, don't worry, उसकी चिंता आपने नहीं करनी। लेकिन अगर आप अपना सपोर्ट दोगे, एजुकेटर जोश में आएगा, जोश में पढ़ाएगा। जैसे यहां पर आज आप सभी बच्चों ने सपोर्ट दिए, ठीक है। चलो अब इसके बारे में बताओ मुझे, हार्मनी किसको बोलते हैं? और फोर ऑप्शंस है आपके पास, सिमेट्री, सेरेमनी, सिमेट्री और एरैक। ये फोर ऑप्शंस जल्दी से बताओ करेक्ट आंसर इसका क्या होगा। मैं देख रहा हूं, बहुत बढ़िया। आज प्रैक्टिस कर ले बेटा, आज आपने काउंट करना है नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपने कितने अटेम्प्ट किए, कितने आपके करेक्ट हुए, ठीक है। रैपिड चलेगी हमारी ये क्लासेस, सिर्फ वो ही बताऊंगा जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आप सारे बच्चों के लिए जरूरी होगा, ठीक है। मानते हो मेरी बात? नई स्वेटशर्ट की कसम, झूठ नहीं कह रहा मैं। चलिए गुड। सो हार्मनी होती है हमारे पास सिमेट्री, आपसी समझ। गुड, बताओ आपसी समझ सिमेट्री होता है, इसमें सब कुछ सिमेट्री में लगा होता है, मतलब एक सही क्रम में लगा होता है। आईरैक आपके पास सीक्वेंस को बोलते हैं, सीक्वेंस, सीक्वेंस को बोलते हैं हम लोग आईरैक, ठीक है। सेरेमनी कोई भी अवसर होता है, और ये सेमेट्री होता है कब्रिस्तान। नोट करना बच्चे सारे, जो जितना वर्ड ये ऊपर हार्मनी लिखा हुआ इंपॉर्टेंट है ना, उतने इंपॉर्टेंट इसके ये फोर ऑप्शंस भी है, आप याद रखना, उतने ही इंपॉर्टेंट ये आपके फोर ऑप्शंस है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव कर रहा हूं बिना आपका टाइम वेस्ट करे। अब यहां पर आ जाओ, अनलॉफुल क्या होता है अब बताओ जरा सारे बच्चे, अनलॉफुल क्या होता है? फोर ऑप्शंस है आपके पास, एलिसिट, ड्रॉ, लिटिगेशन और इलिसिट। अब मेरी बारी है कि मैं ध्यान से देखूं कि क्या आप करेक्ट आंसर बता रहे हो, ठीक है जी, बहुत बढ़िया, करेक्ट आंसर बताओ जरा जल्दी से, एक सेकंड भी वेस्ट नहीं करना, प्रीशियस टाइम है, ठीक है। एक्चुअली क्या है बच्चे, आप लोगों के लिए अब जो रिमेनिंग टाइम रह गया हमारे पास, राउंड अबाउट फिफ्टी डेज के करीब हमारे पास एग्जाम में है, रह गए हैं, इतने ही रह गए। तो फिफ्टी डेज में जितना बड़ा चैलेंज आपके लिए है कि मैंने एनडीए 2022 पेपर फर्स्ट की सिर्फ प्रिपरेशन नहीं करनी, क्रैक भी करना है एग्जाम, उतना ही बड़ा चैलेंज आपके एजुकेटर्स के सामने भी है कि हमें इन 50 डेज में सिर्फ सिलेबस ही फिनिश नहीं कराना, बच्चे को मॉक टेस्ट भी करा के भेजने हैं ताकि उसको वहां पर कुछ भी अजीब ना लगे कि यार ये कहां से आ गया, अनलॉफुल क्या होता है, ये तो हमने पढ़ा ही नहीं था। फुल सिलेबस ऑफ कवरेज होगी, सेशन रैपिड चलेंगे, कोई पिक्चर प्रेजेंटेशन एग्जाम्पल आपको नहीं मिलेगा, ठीक है, गुड। तो यहां पर देखो बच्चे, अनलॉफुल होता है गैर कानूनी, ध्यान से देखना, गैर कानूनी होता है। सर एक ऑप्शन ने कंफ्यूज किया इसने, लिटिगेशन क्या होता है? लिटिगेशन तो बच्चे किसी के ऊपर मुकदमा चलाना होता है, केस करना होता है, केस करना, ठीक है, किसी के ऊपर केस कर दिया। और इलिसिट होता है हमारे पास अवैध यानी कि गैरकानूनी, जो कि इसका करेक्ट आंसर है। ड्रॉ तो खींचना होता है, एलिसिट होता है कोई चीज सामने लाना, अपेरेंट करना, किसी छुपी हुई चीज को ऑब्वियस कर देना, वो एलिसिट होता है हमारे पास, ठीक है। So we are moving on next question. बहुत बढ़िया, लाइक नहीं कर रहे हो सारे बच्चे। वन के लाइक का टारगेट आपके लिए आज, वन के लाइक का टारगेट दिया। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाओ। हॉटी किसको बोलते हैं? बहुत कॉमन वर्ड है बच्चे। हॉटी हम लोग किसको बोलते हैं? बिल्कुल कॉमन वर्ड है आपके लिए। तो आपने बताना है कि हॉटी क्या होता है। फोर ऑप्शंस आपके सामने है हॉटी के लिए, इंपीरियल, ठीक है, एरोगेंट, एडमेंट और एम्पायर। दो ऑप्शंस आपको कंफ्यूज कर सकते हैं, लेकिन फिर भी आपने अपने नॉलेज से, अपने एक्सपीरियंस से करेक्ट आंसर यहां पर देना है, ठीक है जी। वन के लाइक का टारगेट मैंने आपको दे दिया। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। मेरे पास बी, डी और ए ऑप्शंस हैं जो बार-बार रिपीट हो रहे हैं, यानी कि ये फाइल स्टार्ट करके मैंने कोई गलती नहीं की, ठीक है। चलिए तो बात करते हैं इसके बारे में। हॉटी क्या होता है बच्चे? हॉटी होता है एक अभिमानी व्यक्ति। बॉम्बेस्टिक लिख दूं, जल्दी बता। ब्रैगिंग, बोस्टफुल, जल्दी बताओ सारे बच्चे। सेल्फ सेंटर्ड, ऐसा ही पर्सन होता है ना ये। एरोगेंट बेस्ट ऑप्शन है इसका। तो एडमेंट क्या होता है? एडमेंट बच्चे अटल होता है, जिसको टाला नहीं जा सकता, वो चीज अटल होती है, एडमेंट। एम्पायर होता है हमारे पास साम्राज्य, और इंपीरियल होता है शाही, रिलेटेड टू किंग्स फैमिली या related to royal family, imperial बोलते हैं उसको। डन हो गया, करें नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव। ओके गुड, तो हम मूव करते हैं बच्चे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये रहा आपका next question, question number seven. Wise पूछ रहा है किसको बोलते हैं। फोर ऑप्शंस है यहां पर, मोमेंटस, प्रैग्मेटिक, जुडिशियस और डिले। आपको पता है मेरा तो सिंपल टू कॉम्प्लेक्स का फार्मूला है। फर्स्ट डे आपको ऐसा लगेगा यार 25 क्वेश्चंस कराए मुझे तो सारे आते थे। धीरे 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 लेवल अप होता जाएगा। धीरे धीरे रे मना, धीरे सब कुछ होए, माली सींचे बाग को ऋतु आए फल होए। टाइम लगेगा नए बच्चे को, ठीक है, नए बच्चे को टाइम लगेगा सीखने में। कंटिन्यूटी बना, एजुकेटर पे फेथ कर, एग्जाम क्रैक कर जा। अगर इधर उधर भागेगा, कभी यहां चला जाऊं क्लास लगाने, कभी उधर चला जाऊं, कुछ नहीं पता चल रहा है, तो थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन फेस करनी पड़ सकती है। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर क्या है जल्दी से बताओ मुझे सारे बच्चे। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो क्या है बच्चे इसका करेक्ट आंसर हमारे पास? वाइज। वाइज समझदार होता है, ध्यान से देखना, समझदार प्रूडेंट होता है, प्रूडेंट थ्रिफ्टी होता है, थ्रिफ्टी इकोनॉमिकल होता है, इन इकोनॉमिकल स्टिंगी होता है, स्टिंगी माइजर होता है। बोल, होता है कि नहीं होता? एक ऐसा इंसान जो बड़ी सोच समझकर पैसा खर्च करता है उसको स्टिंगी माइजर प्रूडेंट ही तो बोलते हैं, समझदार ही तो बोलते हैं। समझदार तो जुडिशियस हो गया। फिर प्रैग्मेटिक तो होता है बच्चे हमारे पास प्लॉसिबल, पॉसिबल, प्रैक्टिकल, ठीक है, जिसको करके देखा जा सकता है। मोमेंटस वर्ड बहुत कंफ्यूज करता है बच्चे। एक्चुअली लोग मोमेंटस को ना मोमेंट्री समझ लेते हैं, ठीक है, लोग मोमेंटस को मोमेंटरी समझ लेते हैं, मोमेंटरी नहीं होता, मोमेंटरी होता है टेम्परेरी, जो इस पल है अगले पल नहीं है, ऐसा टेम्परेरी कहेगा मोमेंट्री है ये तो नहीं। मोमेंटस होता है मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। मोमेंटस क्या होता है? इंपॉर्टेंट, असेंशियल, रिक्वायर्ड, जरूरी। बोर्ड भर गया, ठीक है जी। करें नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव, जल्दी से बताएंगे सारे बच्चे। नेक्स्ट टाइप करो जरा फटाफट, नेक्स्ट, नेक्स्ट और नेक्स्ट की डिमांड आ चुकी है, ठीक है, गुड। चलिए ये रहा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन। लोकेशियस क्या होता है बच्चे? बहुत फेमस वर्ड है लोकेशियस। अगर आपको इसका आंसर नहीं आता, आपके लिए मस्ट है कि आप ये वाली क्लास कभी मिस नहीं करेंगे। अगर आपको नहीं मालूम है कि लोकेशियस किसको बोलते हैं, फोर ऑप्शंस है आपके पास, विक्टोरियन, बॉम्बेस्टिक, वर्बोस और एम्बिगुअस, ये फोर ऑप्शंस है, ठीक है। जल्दी से बताओ सारे बच्चे क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। देखो देखो देखो, देख रहे हो सारे बच्चे, ए भी ऑप्ट कर रहा है बच्चा, सी भी ऑप्ट कर रहा है, बी भी ऑप्ट कर रहा है, डी रह गया, उससे क्या दुश्मनी है, वो भी कर दो। नॉलेज लेना बेटा, नॉलेज ले, नॉलेज, नॉलेज होनी चाहिए। लोकेशियस होता है हमारे पास वोल्यूब, टॉकेटिव, गैरुलस, मोटर माउथ, यानी कि वाचाल, यानी कि बातूनी, बहुत बातें करता है वो होता है लोकेशियस, जो बहुत बातें करता है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या हुआ? वर्बोस, बहुत ज्यादा बातें करने वाला। विक्टोरियन किसको बोलते हैं? क्या विक्टोरियन विक्टोरियस है? क्या विक्टोरियन विजेता है? नहीं। विक्टोरियन क्या होता है हमारे पास? पुराना, प्राचीन, रानी विक्टोरिया के जमाने का विक्टोरियन बोलते हैं उसको। बॉम्बेस्टिक कौन होता है? अभी बताया था। अच्छा देखना जरा, बॉम्बेस्टिक का याद है, ब्रैगिंग होता है, जल्दी बता दे अब।
एरोगेंट याद है? हाँ या ना? एरोगेंट याद है? बोस्टफुल याद है? होटी होता है? अगर ये याद है तो बहुत बढ़िया बात है। एम्बिगुअस क्या होता है बच्चे? एम्बिगुअस होता है हमारे पास नोट सो क्लियर, देखो जरा, ठीक है, मिस्टी बोल सकता हूं, fuzzy, cloudy, cloud, sorry not cloudy, cloud बोलो। ये सारे के सारे इसके इंपॉर्टेंट सिनोनिम है। करें नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव, जल्दी से बताओ सारे बच्चे। ओपी है, मजा आ रहा है, पढ़ना भी है बेटे, पढ़ना भी है। वन के का टारगेट दे रखा है, सेवन एटी सेवन हुए अभी तक। वन के लाइक जल्दी से, ठीक है। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, पिक्चर है, लेकिन तुम मुझे लाइक दो मैं तुम्हें पढ़ाई दूंगा। थोड़ा सा नारा हमने चेंज कर दिया, चलिए गुड। सो करेजियस किसको बोलते हैं? फोर ऑप्शंस हैं आपके पास, फिकल, इंसिपिड, टाइमरस और फियरलेस। ये फोर ऑप्शंस आपने बताना है मुझे करेजियस किसको बोलते हैं। फोर ऑप्शंस आपके पास, इंपोर्टेड वोकैब हम लोग कर रहे हैं, एट जीरो सेवन लाइक्स हो चुके हैं। बफरिंग वेट कर लेते हैं, बफरिंग है तो वेट कर ले बच्चे, भाग मत, भाग मत, भाग मत, भाग मत। क्लियर का मैसेज टाइप करो एक बार सारे बच्चे की सब क्लियर है, जल्दी से। सब कुछ क्लियर? क्या बात है, बहुत बढ़िया, बच्चों ने तो आंसर ही देना स्टार्ट कर दिया, गुड, ठीक है। अच्छा, करेजियस पर्सन ब्रेव हो सकता है, ठीक है, और फियरलेस जिसके मन में डर नहीं होता किसी बात का। फिकल को अनस्टेबल बोल सकता हूं, टेम्परेरी, चंचल, जो इस पल है अगले पल है ही नहीं। इनसिपिड को मैं ब्लैंड बोल सकता हूं, ब्लैंड, डल, बोरिंग, जल्दी बता, टेस्टलेस, फीका, ठीक है। टाइमरस मेरे पास कावर्ड हो सकता है, timid, meek, full of acid, full of hesitation, डरपोक बोल सकते हैं, बोलो यस और नो। आपके सामने जितनी नोटबुक तेरी भरी होगी बच्चे, उतनी ही ज्यादा उम्मीद कर सकते हो आप अच्छे रिजल्ट की। नेक्स्ट क्वेश्चन पर जल्दी बताओ, अगर आपको लगता है मैंने पहले से किया हुआ है, साबित कर, साबित कर। वॉचफुलनेस क्या होता है? फोर ऑप्शन है, सुपरविजन, कस्टडी, सुपरइंटेंडेंस और विजिलेंस। बताओ जरा फटाफट से क्या आंसर होगा इसका। ठीक है, वॉचफुलनेस किसको बोलते हैं, जल्दी से बताओ। करेक्ट आंसर क्या होगा? डी, डी और डी। ठीक है, बहुत बढ़िया। चलो जी करेक्ट आंसर पर बात करते हैं हम लोग। करेक्ट आंसर इसका क्या हुआ हमारे पास? विजिलेंस। एक्चुअली ये होता है बच्चे चौकन्नापन, विजिलेंट रहना, वॉचफुल रहना, अटेंटिव, केयरफुल। ठीक है, कस्टडी हिरासत होती है, और ये सुपरविजन और सुपरिंटेंडेंस होता है किसी एग्जामिनेशन में सुपरविजन करना, देख रेख करना, आप इसको बोल सकते हो, देख रेख करना बोलेंगे उसको। ठीक है, टेन क्वेश्चंस डन हो चुके हैं, बताओ जरा क्या स्कोर है आपका, नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो आपने अटेम्प्ट करे और कितने आपके करेक्ट गए ये बताना। नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो आपने करेक्ट करे, जल्दी बताओ। 873 लाइक हो गए, वन के का मैंने आपको टारगेट दिया है, जल्दी से क्या स्कोर चल रहा है बताओ, नीचे उतर के देखो क्या स्कोर चल रहा है। गुड, टेन आउट ऑफ टेन वाला बच्चा नहीं नजर आया मुझे। <clears throat> टेन आउट ऑफ टेन वाला बच्चा नहीं नजर आया, एक बच्चा है बस जो कह रहा है सर टेन आउट ऑफ टेन आए हैं मेरे। बहुत बढ़िया, चलो नेक्स्ट पर आ जाओ, क्वेश्चन नंबर इलेवन पर। ठीक है, अटैचमेंट क्या होती है? फोर ऑप्शंस है, एफिनिटी, इंफ्लुएंस, कॉजेशन और अपेंडेज। ये फोर ऑप्शंस आपके पास, जल्दी से बताओ सारे बच्चे क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। अटैचमेंट किसको कहते हैं? अटैचमेंट। और इन फोर के फोर ऑप्शंस का मीनिंग मेरे ख्याल से सारे बच्चे जानना चाहेंगे, फिर भी पहले करेक्ट आंसर बताओ, उसके बाद मैं आपको बताता हूं कि इनके मीनिंग क्या क्या है। ठीक है जी, वाह वाह, बहुत बढ़िया, क्या बात है।
गुड। तो बात करते हैं बच्चे इसकी करेक्ट आंसर की कि इसका करेक्ट आंसर क्या है। ठीक है, एक्चुअली अटैचमेंट होता है बच्चे अपनापन, अटैचमेंट होता है लगाव। करेक्ट आंसर है एफिनिटी, एफिनिटी होता है अपनापन, इंटीमेसी बोलते हैं ना, वही होती है। ठीक है, इंटीमेसी बोलते हैं इसको। इंफ्लुएंस क्या होता है? इंफ्लुएंस होता है इंपैक्ट, प्रभाव, इफेक्ट ऑल्सो। कॉजेशन होता है किसी चीज का कारण, रीजन। ठीक है जी। और अपेंडेज होता है हमारे पास कॉन्ट्रैक्ट, एग्रीमेंट, आप इसको बोल सकते हो एग्रीमेंट, आप इसे पैक्ट बोल सकते हो, संधि, ट्रीटी बोल सकते हो, बॉन्ड बोल सकते हो, समझौता। नोट करो सारे बच्चे, अपेंडेज को हम कितना कुछ बोल सकते हैं। और जैसे ही नोट कर लो जरा नेक्स्ट टाइप करेंगे सारे बच्चे। गुड, नेक्स्ट ओपी है। अच्छा बहुत बढ़िया, ये पूरी फाइल कर लेना, इसमें पता नहीं कितनी स्लाइड्स हैं, पर हम कर लेंगे इसको चार या पांच दिन में कवर, छोड़ना मत, इंपोर्टेड वोकैब है। बताओ जरा वियरी किसको बोलते हैं? फोर ऑप्शंस है हमारे पास, सैड, फटीग्ड, सेंटिमेंटल और इमोशनल। ये फोर ऑप्शंस आपके पास, जल्दी से बताओ सारे बच्चे करेक्ट आंसर क्या होगा। मैं वेट कर रहा हूं करेक्ट आंसर का आप सभी के। नाइन वन नाइन लाइक हो गए, वन के लाइक का टारगेट दिया है, जल्दी से वन के लाइक। ठीक है, वियरी किसको बोलते हैं? फोर ऑप्शंस आप सारे बच्चों के पास। बहुत बढ़िया सर, बी होगा, बी, बी, बी और बी। गुड, खुशी होती है ना एजुकेटर को यार, बच्चे सारे करेक्ट आंसर दे रहे हैं, और क्या चाहिए? टीचिंग लर्निंग प्रोसेस पूरा हो गया इंसान का, उसको और क्या चाहिए? बच्चा देखते ही बता रहा है सर वियरी तो फटीग्ड नहीं होता, फटीग्ड मतलब थका हुआ नहीं होता। बताओ क्या हम टायर्ड नहीं बोल सकते इसको? बताओ टायर्ड बोल सकते हैं? बिल्कुल, टायर्ड एक थका हुआ इंसान। चार्ली हॉर्स, ठीक है, चार्ली हॉर्स भी बोलते हैं इसको, जो बहुत ज्यादा थका हुआ इंसान हो उसको चार्ली हॉर्स भी बोलते हैं। नोट करना जरा, इसी के साथ आ जाओ बच्चे। सेंटिमेंटल और इमोशनल दोनों भावुक होते हैं, भावुक इंसान, ठीक है। सैड तो आपको पता ही है, डिप्रेस्ड, ग्लूमी, अभी लिखवाए थे ना सारे के सारे, फिर क्यों टाइम वेस्ट करना, जल्दी बताओ। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करें।
भाई ऑनलाइन टीचिंग का फायदा है, एजुकेटर कुछ क्वेश्चन ही नहीं पुट कर सकता, इवेल्युएट आपने अपने आप को करना है। यूट्यूब क्लास है, आज सीरियस है, आ गया, नया चैनल था, बच्चा उठ के आ गया, देखूं जरा क्या होगा, कंटिन्यूटी बना लेगा बढ़िया तरीके से। तो बिल्कुल देखो, प्लस की क्लास और यहां की क्लास में क्या फर्क है। मेन प्लस की क्लास होती है पेड, पैसों का लगता है दर्द, बच्चा मन मार के क्लास जाता है और जाना ही पड़ता है क्योंकि पेरेंट्स भी बार बार उसको फोर्स करते हैं जा जा जा। अब यूट्यूब पर भी टीचर अपना पूरा कंटेंट दे रहा है, जबरदस्त तरीके से पढ़ा रहा है, ठीक है, मूवमेंट भी शो कर रहा है, पिक्चर प्रेजेंटेशन भी दे रहा है, सब कुछ दे रहा है, अपना बेस्ट कंटेंट भी दे रहा है यूट्यूब के ऊपर, लेकिन बच्चा कंटिन्यूटी में नहीं आता। आप भी नहीं आओगे कल, मुझे पता है। आप यहां पर लाइव देख लो, 550 प्लस बच्चा लाइव है, कल 400 भी नहीं होते, क्योंकि तेरे अंदर कंटिन्यूटी की कमी है। ठीक है, जज्बात है, दिल धड़कता है इंडियन आर्म्ड फोर्सेस ज्वाइन करने के लिए, पर सर मैं कंटिन्यूटी नहीं बना पाता। अब कौन, मैंने तो आपकी हेल्प करनी है आपके उस सपने को पूरा करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जा, क्वेश्चन नंबर 13। ठीक है, बिक्वेस्ट किसको बोलते हैं? बिक्वेस्ट, बिक्वेस्ट के लिए 4 ऑप्शंस हैं बच्चे आपके पास, पार्सिमोनी, मैट्रीमोनी, हेरिटेज और पैट्रीमोनी। 4 ऑप्शंस आपके पास है। करेक्ट आंसर इसका क्या होगा आपने बताना है। बिक्वेस्ट किसको बोलते हैं? जल्दी से आंसर, जितने बच्चे लाइव है सबका आंसर मुझे चाहिए। 977 लाइक, जल्दी से 1 के लाइक का टारगेट दिया था आपको, जल्दी से करें कंप्लीट। ठीक है, देखो बच्चे, जितना प्यार दोगे उतना कंटेंट मिलेगा। ठीक है, अगर डेली 550 प्लस बच्चा लाइव रहेगा तो टीचर भी एक्साइटमेंट से आता है, यार बच्चा मेरा वेट कर रहा है, मुझे जाना है। अगर आप सुस्त पढ़ते हो तो एजुकेटर उतना सुस्त पढ़ता है। ठीक है ना। देखो हम लोग अपनी पूरी मेहनत करते हैं, जैसे कि अर्पित सर का क्या कहना है कि सर कोई ये ना कहे कि मुझे पढ़ाने वाला कोई नहीं था और मैंने इंडियन आर्म्ड फोर्सेस जो है वो ज्वाइन करनी थी, मुझे एनडीए जाना था लेकिन मुझे प्रॉपर कोचिंग नहीं मिली, प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिली, व्हाटसोएवर जो कुछ भी आप इसको कह सकते हो। सर ने आप सभी के लोगों के लिए एक फ्री चैनल लॉन्च किया था अर्पित चौधरी, उसमें भी काफ़ी सक्सेस हासिल करी है और इसमें भी हम उससे भी दुगनी सक्सेस हासिल करने की पूरी कोशिश करेंगे, लेकिन आप लोगों का सहयोग जो है वो चाहिए होता। ठीक है जी, चलिए गुड। तो इस पर हम लोग बात कर लेते हैं। बीक्वेस्ट होता है बच्चे हेरिटेज, हेरिटेज होती है हमारी विरासत। वैसे ये बीक्वेस्ट होती है वसीयत होती है, वसीयत, लेकिन और कोई ऑप्शन यहां पर मैच नहीं करता। ठीक है, पार्सीमोनी कंजूसी होती है, मैट्रीमोनी शादी होती है। ठीक है जी, और पैट्रीमोनी हमारे पास होता है जो फादर से मनी मिलती है, फादर्स मनी यानी कि पिता से प्राप्त हुआ धन।
उसको बोलते हैं। हेरिटेज से थोड़ा सा अलग होता है क्योंकि ये पैसे होते हैं। कर सकते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव, जल्दी से बताओ, बोलो। ठीक है, वन के लाइक के लिए थैंक यू सो मच, लेकिन लाइक रुकने नहीं चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जा, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। गुलीबल कौन होता है? फोर ऑप्शंस है, क्रेडिबल, बिलीवेबल और क्रेडुलस और फॉलिबल। ये फोर ऑप्शंस है आपके पास, आपने बताना है कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। मैं आपको फोर के फोर ऑप्शंस की नॉलेज दूंगा, लेकिन सबसे पहले आप मुझे आंसर देंगे तुम, तब उसके, ठीक है, तुम मुझे आंसर दो, मैं तुम्हें नॉलेज दूंगा। कहते सर आज जब से आए हो मांग ही रहे हो, कभी लाइक कर दो, कभी चैनल को सपोर्ट कर दो, नए बच्चे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, आज जब से आए हो मांग ही क्यों रहे हो, कुछ दो भी तो सही। तो नॉलेज देता हूं मैं आप सभी को। बहुत बढ़िया, क्या है इसका करेक्ट आंसर? सारे बच्चे नोट करो। गुलीबल एक ऐसा पर्सन होता है जो आसानी से किसी की भी बातों में आ जाता है, आसानी से किसी पर भी विश्वास कर लेने वाला। नोट करो जरा, आसानी से किसी पर भी विश्वास करने, कर लेने वाला जो पर्सन होता है वो गुलीबल होता है, ठीक है। क्रेडिबल होता है विश्वसनीय, जिस पर विश्वास किया जा सके। फॉलिबल होता है जिस पर विश्वास आप नहीं कर सकते, अविश्वसनीय, अनबिलीवेबल। बिलीवेबल भी ये होता है, लेकिन क्रेडुलस कुछ और कैटेगरी का वर्ड हो गया, क्रेडुलस कुछ अलग चीज है। कर सकते हैं मूव नेक्स्ट क्वेश्चन पर, जल्दी से बताओ सारे। बहुत बढ़िया, आ जाओ क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर, और इसके बाद अपना अपना स्कोर बताना। ब्रेवरी क्या होता है? ऑनस्लॉट, एरोगेंट, फोर्टिट्यूड और नेपोटिज्म। एरोगेंस कर दें इसको अगर आप बुरा ना माने तो, ठीक है। किसको बोलेंगे जल्दी से बताओ, ब्रेवरी किसको बोलते हैं? फोर ऑप्शंस आपके पास है, आंसर मिलते ही आंसर दे देना है अपने सारे बच्चों ने, ठीक है। बहुत बढ़िया। पता क्या, आप लोग कंटिन्यूटी बनाओगे तो सब मिलेगा, वन एट जीरो जीरो की फाइल भी मिलेगी, लेकिन डिपेंड करता है ना आप लोग कितने कंसर्न्ड है, आप लोग कितने सीरियस हैं अपनी पढ़ाई को लेकर, ठीक है जी। एक हाथ से ताली बजेगी नहीं, मैं अकेला ऐसे करता रहूं कोई फायदा नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर ऐसे करते हुए आपका हाथ आके मिल जाता है तो याद रखना मैं और आप मिलकर दुनिया बदल सकते हैं, आपका एनडीए ज्वाइन करने का सपना हम पूरा कर सकते हैं, चाहिए होती है ना, ठीक है। तो आपका साथ जरूरी है, अकेला मैं ऐसे करता रहा उससे कुछ भी हासिल होने वाला नहीं है, ठीक है। तो इसके आंसर पर हम लोग बात कर लेते हैं। ब्रेवरी होती है बहादुरी, बहादुरी होती है फोर्टिट्यूड, करेज बोल सकते हैं, एंड्योरेंस भी बोल देते हैं, चलो ठीक है, नेपोटिज्म पार्शियलिटी होती है, भाई भतीजावाद, जल्दी बताओ, पार्शियलिटी होती है। एरोगेंस आपको मैंने बता दिया, हॉटिनेस। ऑनस्लॉट होता है फोरे, कहते सर बस ऑनस्लॉट होता है फोरे, हमें समझ आ गया फोरे क्या होता है। क्या होता है फोरे? फोरे होता है टू अटैक, फोरे होता है हमला करना। क्या होता है बच्चे फोरे? हमला करना होता है। आई बात समझ में? बताओ, करें ना इस क्वेश्चन पर मूव। अब 1.1 के लाइक तो कर दे, शर्माना किस बात का। चल नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाओ सारे बच्चे। पता चला ना ऑनस्लॉट फोरे दोनों का मतलब होता है टू अटैक, किसी पर हमला करके उसको डिस्ट्रॉय कर देना, ये इसका मीनिंग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाओ बच्चे, ये है next question, question number 16। Jealous क्या होता है? फोर ऑप्शन है आपके पास, ओबियस, एट्रोशियस, एनवियस और फिरोशियस। सबके अपने अपने मतलब है। आप बताओ मुझे जेलस किसको बोलते हैं? और ये नहीं बताया किसी ने कि सर 15 क्वेश्चन डन हो गए, मैंने कितने अटेम्प्ट करे और मेरा स्कोर क्या है। सर यही आदत आपकी खराब लगती है ना, पूछा मत करो, पढ़ाते रहो बस। हम क्या कर रहे हैं, हमारा टेस्ट मत लो। अभी जब यही वर्ड्स 50 हो जाएंगे, मैं टेस्ट बनाकर लाऊंगा, बच्चे साफ आएंगे ही नहीं पढ़ने। बोलो आज तो पूरा जोश है सर, हाँ आएंगे, कल देख लेना, कल देख लेना। लेकिन जो आएगा बहुत नॉलेज लेकर जाएगा। Day by day content improve कर दूंगा अगर डे बाय डे बच्चों की स्ट्रेंथ बढ़ती रही। गुड, बात करें इसके आंसर की। चल चलिए चलिए आंसर पर बात करते हैं हम लोग। I have water also, don't worry. Good, तो इसके बचे आंसर पर हम बात करते हैं, ठीक है। जेलस जलन होती है, जेलिसी होती है, वैसे एनवीएस बोलते हैं उसको, एनवीएस जलन होती है हमारे पास, ठीक है। ऑब्वियस होता है जाहिर, अपेरेंट, स्पष्ट, फिर वही आप बात आ गई ऑब्वियस, कैंडिड, कैंडिड मतलब अपेरेंट नहीं। एट्रोशियस कौन होता है, ये ध्यान से सुनना। एट्रोशियस होता है क्रूअल पर्सन। क्रूअल पर्सन ना फीलिंगलेस होता है। फीलिंगलेस मतलब वो अनफीलिंग है, ठीक है, अनफीलिंग का क्या मतलब बताऊं मैं आपको, वो एक कोल्ड ब्लडेड इंसान है, cold blooded, unfeeling, emotionless person, क्रूर और साथ ही फिरोशियस भी उसको बोलते हैं। करें नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव, जल्दी से बताओ, बोलो बोलो, क्या बात है, बहुत बढ़िया। बफरिंग होगी, दो मिनट वेट करना। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाओ। पेट्रोनेंस क्या होता है? फोर ऑप्शंस गिवन है, जल्दी से बताओ सारे बच्चे, पेट्रोनेंस क्या होता है? पेट्रोनेंस, ओ सॉरी पेट्रोनेज है, पेट्रोनेज, पेट्रोनेज क्या होता है? फोर ऑप्शंस है आपके पास, डोनेशन, सपोर्ट, एस्पियोनेज और बेनिफिशियरी। पेट्रोनेज किसको बोलते हैं? पेट्रोनेज, बहुत बढ़िया, क्या बात है, 1.1 के लाइक कर दिए बच्चों ने, बहुत बढ़िया, थैंक यू सो मच इतने सारे लाइक्स के लिए। सो पेट्रोनेज हम लोग किसको बोलते हैं ये आपने बताना है। बहुत बढ़िया बच्चे, पेट्रोनेज ना वैसे होता है प्रिवेंट, प्रिवेंट मतलब बचाना, बचाना मतलब संरक्षण देना, यानी कि सपोर्ट आप इसको बोल सकते हो, सपोर्ट इसका करेक्ट आंसर है। डोनेशन तो दान होता है ना, दान, ठीक है। एस्पियोनेज क्या होता है? जासूसी करना, ठीक है। बेनिफिशियरी होता है हमारे पास जिसको फायदा मिले, बेनिफिशियल नहीं होता बच्चे, जिसको फायदा मिले वो बेनिफिशियरी होता है, ठीक है। बेनिफिशियल तो फायदेमंद होता है ना, जिसको फायदा मिले वो बेनिफिशियल होता है। गुड, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जा, क्वेश्चन नंबर 18। ट्रैवर्स किसको बोलते हैं? फोर ऑप्शन है आपके पास, मिंगल, फ्रस्ट्रेट, टेक और क्रॉस। ट्रैवर्स किसको बोलते हैं? फोर ऑप्शंस आपके पास है, मिंगल, फ्रस्ट्रेट, टेक और क्रॉस। जैसे ही आंसर मिले आप जानते हैं आपने क्या करना है। और मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि मुझे 1.2 के लाइक बोलने चाहिए थे आपको, कह दो सर बढ़ते ही जा रहे हो। गुड, तो करेक्ट आंसर इसका क्या है?
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ट्रैवर्स होता है बच्चे पार करना, किसी ऑब्स्टेकल को, किसी ब्रिज को पार कर लेना, उसको ट्रैवर्स बोलते हैं। तो मैं आंसर बताऊंगा इसका टू क्रॉस, ठीक है। टेक के बारे में बताने की जरूरी नहीं, जरूरत नहीं है। फ्रस्ट्रेट परेशान होता है, और मिंगल होता है हमारा आपसी समझ, आपसी मेलजोल, एमिटी, ठीक है, और सोशलनेस, मेलजोल, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग भी हम इसको बोल सकते हैं। नेक्स्ट पर आजा। फिरोशियस क्या होता है? हमने इसी सेशन के दौरान पढ़ा था कि फिरोशियस किसको बोलते हैं। फोर ऑप्शंस है आपके पास, फियर्स, बिटर, डेंजर और एनिमिटी। बताओ करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? फिरोशियस का करेक्ट आंसर क्या होगा? प्लान भी लगा ले आप, आपको, आपको पक्का पता है ना कि फिरोशियस का मीनिंग क्या होता है, हमने भी पढ़ा था, नोटबुक पे लिखा भी होगा जो बच्चे नोट कर रहे हो। अगर ऐसा है तो बच्चे प्लान भी लगा ले, लगाओ प्लान भी, बताओ बताओ बच्चे प्लान भी लगा के बता दे। अब ये प्लान भी क्या होता है वो ध्यान से देखो, ठीक है। फिरोशियस हमारे पास क्रूएल पर्सन होता है, मैंने अभी आपको बताया था, क्रूएल यानी कि क्रूर इंसान, मैंने बताया था आपको। अनफीलिंग भी बताया था, कोल्ड ब्लडेड भी आपको इसके बारे में मैंने बताया था कि कोल्ड ब्लडेड भी होता है ये ऐसा पर्सन। फियर्स होता है वो, मैंने क्यों कहा प्लान भी लगाने को। बिटर कड़वा होता है, वैसे तो कड़वा ही होता है ना इसका मीनिंग डायरेक्ट, तो डेंजर खतरनाक होता है, एनिमिटी शत्रुता होती है। बताओ फिरोशियस पर्सन है, फिरोशियस पर्सन है तो क्या लगाओगे इसका आंसर? नाउन और वर्ब में यही तो फर्क होता है। फिरोशियस एक पर्सन है, पर्सन एनिमिटी हो सकता है, बताओ। पर्सन डेंजर हो सकता है, बताओ। पर्सन बिटर हो सकता है, बोलो। बिटर तो रिलेशंस होंगे, रिलेशन तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो गया। थोड़ा समझना, आज नहीं समझ आएगी इतनी सारी बातें। लास्ट क्वेश्चन करेंगे हम लोग, उसके बाद कंटिन्यू करेंगे अपने सेशन को कल। ज्यादा से ज्यादा लाइक शेयर कर देना सारे बच्चे इस क्लास को, और साथ ही नए बच्चे चैनल को कर देना सब्सक्राइब। लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, गुड। तो बताओ रेक्यूपरेट करना क्या होता है? फोर ऑप्शन है, रिकैप्चर, डिलाइट, रिकवर और ओवरकम। रिक्यूपरेट किसको बोलते हैं हम लोग? फोर ऑप्शन है आपके पास। गुड, चलिए तो बात करते हैं इसके करेक्ट आंसर की। बच्चे करेक्ट आंसर है इसका हमारे पास रिकवर, यानी कि ये होता है ठीक होना।
ठीक है, रिकवर यानी कि ठीक होना हम इसको कहते हैं। डिलाइट क्या होता है बच्चे? हैप्पी। रिकैप्चर डिलीट करना होता है, हटाना। ओवरकम होता है कर्ब करना, कंट्रोल कर लेना, काबू पा लेना। ठीक है जी। So thank you so much बच्चों। I hope सारे बच्चों को क्लास पसंद आई होगी। अगर क्लास पसंद आई, आपको लग रहा है इंपॉर्टेंट कंटेंट और मेरी बहुत बढ़िया प्रैक्टिस जो है आज हुई या कई ऐसे वर्ड्स जिनके बारे में मुझे जानने का मौका मिला, तो आप कल सभी सेशन का इंतजार करिए। कल की मेरी टाइमिंग रहेगी और मॉर्निंग में 11 ए एम, ठीक है, 11 A M, 12 A M, sorry 12 noon तक आपको ये क्लास मेरे साथ कंटिन्यू करनी है। क्लास को शेयर जरूर करते रहिएगा, लाइक करते रहिएगा, हमें अपनी सपोर्ट दीजिए, चैनल को फटाफट से कर दो सब्सक्राइब। सारे नए बच्चे मिलेंगे कल के सेशन में, तब तक के लिए सबको जय हिंद।